Let's talk about the Diels Alder reaction. Diels Alder reaction का नाम इसको इसीलिए दिया गया है क्योंकि ये जो साइंटिस्ट थे, साइंटिस्ट के नाम है डील्स एंड एल्डर, जिन्होंने ये reaction डिस्कवर किया और उनके बेस पे उनको नोबेल प्राइज़ दिया गया। इस reaction की इंपॉर्टेंस इतनी क्यों है? Synthetic organic chemistry में इस reaction की इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि it, it is forming a carbon carbon double bond in the product without addition of any acids, bases या कैटलिस्ट। अब सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ reaction है, दो हमने रिएक्टेंट्स ऐड किए, हमें एक प्रोडक्ट मिल गया which contains a carbon carbon double bond. अब हमें कोई एसिड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बेस या कैटलिस्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसका फ़ायदा हमें क्या हुआ कि जब भी हम किसी reaction में एसिड्स, बेसिस या कैटलिस्ट यूज़ कर रहे हैं तो हमें एसिड्स और बेसिस के लिए एक और फर्दर स्टेप करना पड़ता है which requires a workup. Acid workup, basic workup, वो डिपेंड करता है हमारे पास प्रोडक्ट क्या है। और दूसरा ये कि कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो रिएक्ट रिएक्टिव होते हैं और उसके लिए हमें जो इनर्ट एक सॉल्वेंट चाहिए होता है। अगर हमारे पास इनर्ट सॉल्वेंट ना हो तो वो रिएक्ट कर जाते हैं, उन फर्दर एक प्रोडक्ट बन जाता है जो एक वायलेंट reaction देता है। इसी वजह से इस reaction की इंपॉर्टेंस है क्योंकि कोई भी इन चीज़ों का ख्याल हमें नहीं रखना पड़ता। ये एक सिंपल reaction है, दो सब्सटेंसेस हमने ऐड किए, हमें एक प्रोडक्ट मिल गया जिसके अंदर एक carbon carbon double bond present है। इस reaction को हम साइक्लो एडिशन reaction कहते हैं। साइक्लो मतलब साइक्लाइजेशन हो रही है, एक रिंग फॉर्म हो रहा है। एडिशन मतलब दो मॉलिक्यूल्स मिलकर एक प्रोडक्ट दे रहे हैं, इसे हम एक एडिशन reaction कहते हैं। जो प्रोडक्ट हमें मिल रहा है उसे हम कहते हैं Diels Alder एडक्ट। एक कंसर्टेड reaction है Diels Alder reaction. वो reaction जो एक सिंगल स्टेप reaction हो उसे हम कहते हैं कंसर्टेड reaction. कोई भी इंटरमीडिएट फॉर्म नहीं हो रहा, एक सिंगल स्टेप reaction है। जब एक सिंगल स्टेप reaction होगा तो इंटरमीडिएट फॉर्म नहीं होगा, हाँ उसकी एक ट्रांजिशन स्टेट ज़रूर होगी। अब इंटरमीडिएट वो होता है जो फॉर्म होता है reaction में, लेकिन वो फर्दर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। ट्रांजिशन स्टेट वो होती है जो एक हायर मॉलिक्यूलर स्टेट होती है, लेकिन वो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करती, वो इमेजिनरी होती है। जो इंटरमीडिएट है वो रियल होता है, वो फॉर्म होता है, और ट्रांजिशन स्टेट इमेजिनरी होती है। बिल्कुल पेरिसाइक्लिक reaction इसलिए कहते हैं क्योंकि साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट, जो हमारे पास ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हो रही है, high higher energy structure form हो रहा है, वो हमारे पास साइक्लिक है, इसीलिए हम इसको पेरिसाइक्लिक reaction का नाम दे रहे हैं।
Product of Diels Alder reaction always contains one more ring than reactants. चूँकि ये साइक्लिक साइक्लो एडिशन reaction है, साइक्लाइजेशन हो रही है, तो ऑब्वियसली एक रिंग फॉर्म होगा और जो प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास उनमें एक रिंग ज़्यादा होगा as compare to the reactants. अगर रिएक्टेंट्स में कोई रिंग नहीं है तो एक रिंग फॉर्म होगा, अगर रिएक्टेंट्स में एक रिंग ऑलरेडी प्रेजेंट है किसी के पास तो फर्दर हमारे पास दो रिंग्स फॉर्म होंगे प्रोडक्ट में एंड वाइस वर्सा। अब हम बात करते हैं reaction of diene with dienophile, जिसको हम कह रहे हैं Diels Alder reaction. हमने एक डाइन लिया, डाइन मतलब ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें दो डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं, उसको हम डाइन कह रहे हैं। एक डाइनोफाइल ऐसा मॉलिक्यूल जो डबल बॉन्ड कंटेनिंग मॉलिक्यूल के लिए अट्रैक्शन रखता है, उसको हम डाइनोफाइल कह रहे हैं। दोनों आपस में हमने ऐड किया, दोनों ने आपस में रिएक्ट किया, उन्होंने हमें प्रोडक्ट दे दिया। बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हुई जो कि बिल्कुल इमेजिनरी है। अब हम बात करते हैं factors affecting reactivity of dienophile. Dienophile हमारे पास यहाँ पे सिंपलेस्ट जो डाइनोफाइल है वो हमारे पास इथीन है, एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। लेकिन उन्होंने एक डिस्कशन की हुई है कि इथीन जो है हमारे पास चारों ग्रुप्स हमारे पास हाइड्रोजन है। जब वो हाइड्रोजन है तो ये बॉन्ड एक बहुत वीकली पोलर है, इतना रिएक्टिव बॉन्ड नहीं है, इसीलिए ये reaction बहुत स्लो होगा। अगर हम किसी भी इस सब हाइड्रोजन को किसी भी सब्सटीट्यूट से रिप्लेस करें, एक ऐसे सब्सटीट्यूट से रिप्लेस करें जो इस बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन्स खींच ले, इसको ज़्यादा पोलर कर दे इस बॉन्ड को। For example cyano group C triple bond N electron attracting group है, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप है। Same is the case with carbonyl group, electron attract करता है। जब यहाँ पर हमारे पास वाई की जगह या किसी भी जगह एक इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप प्रेजेंट होगा तो ये बॉन्ड, ये वाला जो डबल बॉन्ड है मोर ज़्यादा ज़्यादा पोलर हो जाएगा, उसकी रिएक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। एज ए रिजल्ट हमारे पास जो ये reaction है इजीली होगा और हमारे पास प्रोडक्ट्स जो हैं वो जल्दी फॉर्म हो जाएंगे। हमें कि कोई भी सर्टेन कंडीशंस की या कैटलिस्ट की या किसी भी टेम्परेचर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब एक मॉलिक्यूल नॉन रिएक्टिव है, वो लेस रिएक्टिव है, तो हमारे हम तब हमें जाके कंडीशंस की ज़रूरत पड़ती है। सब्सटीट्यूट्स लगा के हम डाइनोफाइल की डाइनोफिलिसिटी इंक्रीज करेंगे, जिससे वो उसके लिए अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाए। फैक्टर्स, अब अगर एक साइनो ग्रुप लगा हुआ है तो वो मोर रिएक्टिव होगा एज कंपेयर टू इथीन। अगर दो साइनो लगे हैं वो मोर रिएक्टिव होगा as compare to one cyano group. चार साइनो ग्रुप लगे हैं अक्रॉस the double bond तो वो मोर रिएक्टिव होगा एज कंपेयर टू इथीन।
Factors affecting reactivity of diene. Diene जो हमारे पास है उसकी एक्टिविटी किस चीज़ पे डिपेंड करती है। पहला तो ये कि उसकी जो ओरिएंटेशन है, कन्फर्मेशन है, वो सिस होनी चाहिए। दोनों एक ही तरफ ग्रुप्स जो हैं पॉइंट करने चाहिए। कन्फर्मेशन पे डिपेंड करता है, उसकी शेप पे, जो स्पेस में उसकी शेप है उस पर डिपेंड कर रहा है। दोनों एक ही तरफ होंगे तो बॉन्ड्स फॉर्म करना बहुत ईजी है, करीब करीब हैं तो बॉन्ड तो reaction इजीली हो जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल ये इसका रुख इस तरफ हो, ट्रांस स्टेट हो और इसका इस तरफ हो, तो वो हमारे पास reaction एक फिजिबल, फिजिबिलिटी उसकी बहुत कम हो जाती है और वो बहुत एक स्लो reaction होगा या may be even not possible. अब हम बात करते हैं, एक और फैक्टर आता है, ये तो हमारे पास सिंपलेस्ट डाइन की बात हो गई, बहुत ही सिंपल मॉलिक्यूल है जिससे ये reaction हो रहा है। अब अगर हम हमारे पास फर्दर हम आगे जाते जाएं, कॉम्प्लेक्स ग्रुप्स लें जहाँ पे बल्कि ग्रुप्स अगर लगे हों, फॉर एग्जांपल ये तो हमने बात की, यहाँ पे इस मॉलिक्यूल को देखते हैं, यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप लगा है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ पे हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन एक ज़्यादा बल्कि मॉलिक्यूल नहीं है, इसीलिए इनकी जो रेजिस्टेंस है वो इतनी ज़्यादा नहीं होगी। अगर यहाँ पर सी एच थ्री लगा हो तो ये जो मॉलिक्यूल है सी एच थ्री की, इसके साथ एक स्टेरिक इफेक्ट आएगा, एक रेजिस्ट करेगा वो reaction को, उसकी रिएक्टिविटी को डिक्रीज़ करेगा। जब उसकी रिएक्टिविटी डिक्रीज़ होगी तब वो reaction हमारे लिए करवाना एक डिफ़िकल्ट और लेस फिजिबल हो जाएगा। इसीलिए जो हमारे पास सिस स्टेट होगी वो बहुत रिएक्टिव नहीं होगी in in the case of bulky groups. जब हम जब हमारे पास बल्कि ग्रुप्स आ जाएंगे, जब हमारे पास सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल होगा तो उसकी तो सिस जो है फॉर्म वो इजीली reaction दे देगी। जब हमारे पास बल्कि ग्रुप आएगा तो उसकी सिस फॉर्म जो है वो स्टेरिक इफेक्ट देगी। तो इसीलिए हमारे हमारे पास लाजमी होगा कि हम एक ट्रांस स्टेट लें उसकी ताकि reaction हो सके। जो ट्रांस स्टेट है वो बल्कि ग्रुप्स के केस में इजीली reaction दे देगी as compare to cis state, क्योंकि उसमें स्टेरिक इफेक्ट नहीं आ रहा। That is all about the basis of Diels Alder reaction.